Hello everyone, welcome back to my channel and today in this video we are going to discuss a poem written by Edward Lear that is The Duck and the Kangaroo. तो इस पोएम को स्टार्ट करने से पहले हम इसके टॉपिक का मतलब समझ लेते हैं। The duck and the kangaroo. Duck का मतलब हम बतख कह सकते हैं, ठीक है। डक को हम हिंदी में बतख कहते हैं और kangaroo का मतलब कंगारू। English में प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाती है इसलिए kangaroo. The duck and the kangaroo. So let's start this poem without any delay and we'll discuss line by line. All right. Said the duck to the kangaroo, Good gracious, how you hop over the fields and the water too, as if you never would stop. तो जो duck है वो kangaroo से कहती है कि गुड ग्रेशियस, कि कितनी अच्छी बात है। ग्रेशियस का मतलब हिंदी में तो होता है दयालु, लेकिन यहाँ पे वो उसकी तारीफ़ करते हुए बोल रही कि वाओ कितनी अच्छी बात है जिस तरीके से तुम हॉप करते हो यानी कूदते हो। kangaroo तो वैसे ही चलता है ना, कूद कूद के हॉपिंग करता है वो। Over the fields and the water too, खेतों में भी, ज़मीनों पे भी और वाटर के अंदर भी तुम इस तरीके से कूद लेते हो, कितनी अच्छी बात है। ऐसा लगता है कि जैसे तुम कभी रुकोगे ही नहीं। My life is a bore in this nasty pond and I long to go out in the world beyond. तो duck उसको कहती है kangaroo को कि मेरी ज़िंदगी तो बिल्कुल बोरिंग सी हो गई है इस नेस्टी गंदे से तालाब में, पॉन्ड में, और मेरी इच्छा ये है और मैं चाहती हूँ कि मैं इस पूरे दुनिया को, पूरे विश्व को अच्छे से देखूँ। लॉन्ग टू का मतलब है कि उसकी इच्छा, duck की इच्छा है कि वो पूरी दुनिया घूमे। I wish I could hop like you, said the duck to the kangaroo. तो जो duck है वो बोलती कि काश मैं भी तुम्हारी तरह चल पाती, कूद पाती। और ऐसा क्या कौन कहता है? Duck कहती है kangaroo को। तो नेक्स्ट स्टांजा है हमारा, please give me a ride on your back, said the duck to the kangaroo. I would sit quite still and say nothing but quack. तो जो duck है वो kangaroo को कहती है कि प्लीज़ मुझे एक राइड दे दो, मतलब मुझे एक बार घुमाओ अपने पीठ पे बिठा के, और मैं कुछ नहीं बोलूँगी, बिल्कुल शांति से बैठ जाऊँगी, स्टिल बिल्कुल हिलूँगी भी नहीं, कुछ भी नहीं बोलूँगी, लेकिन सिर्फ क्वैक करूँगी। तो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फ़नी है क्योंकि जो duck है उनकी लैंग्वेज ही ऐसी होती है कि वो क्वैक क्वैक करके बोलते हैं। तो वो क्या कहती है कि कुछ नहीं बोलूँगी लेकिन क्वैक करूँगी। तो this is kind of funny, right. और फिर वो आगे कहती है कि the whole of the long day through and we'd go to the Dee and Jelly Bolly.
तो ये जो उसने बोला कि हम पूरे दिन घूमेंगे, कहाँ कहाँ जाएंगे, we'd go to the D, D place का नाम है, और जेली बोली, ये रियल प्लेस नहीं है कि जहाँ पे हम घूमने जा सकें, ये सिर्फ ऐसे ही फिक्शन, नकली कहानी, मतलब नकली जगह का नाम बना दिया है, क्योंकि ये सिर्फ एक पोयम है तो इसमें तो कुछ भी डाल देते हैं ना, तो ये असली जगह नहीं है, यहाँ पे सिर्फ ऐसे ही नाम दे रखा है कि डी एंड जेली बॉली हम घूमने जाएंगे पूरे दिन। Over the land and over the sea, please take me a ride, oh do. तो वो बोलती है कि हम ज़मीन पे जाएंगे, ज़मीन के अंदर पानी में भी जाएंगे, प्लीज़ मुझे एक बार अपनी पीठ पे बिठा के घुमा दो, प्लीज़ ऐसा कर दो। कौन कहता है ऐसा? Duck कहती है किसको? kangaroo को। अब हमारा third stanza, okay. Said the kangaroo to the duck. तो अभी तक तो सिर्फ duck ही बोल रही थी, लेकिन अब kangaroo ने क्या कहा देखो। This requires some little reflection, perhaps on the whole it might bring me luck, and there seems but one objection, which is if you'll let me speak so bold, your feet are unpleasantly wet and cold, and would probably give me the rheumatiz, said the kangaroo. Kangaroo जो है उसको प्यार से बोलता है कि शायद ये मेरे लिए बहुत लकी बात होगी अगर मैं तुम्हें अपने पीठ पे बिठा के घुमाऊंगा, लेकिन अगर तुम मुझे खुलकर बोलने की इजाज़त दो, यानी बोल्डली, साहसी बनकर बोलने की इजाज़त दो, खुल के बोलने की इजाज़त दो, तो मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ, मुझे एक ऑब्जेक्शन है, क्योंकि तुम्हारे जो फीट हैं, तुम्हारे जो पैर हैं वो गीले हैं और ठंडे हैं, और अगर मैं तुम्हें ऐसे अपने पीठ पे बिठाऊंगा तो तुम्हारे गीले ठंडे पैर, पैरों की वजह से मुझे कहीं रूमैटिस ना हो जाए। रूमैटिस एक बीमारी का नाम है, ठीक है। तो वो अब उसको अपना ऑब्जेक्शन बताता है, कौन? kangaroo, किसको? Duck को। अब नेक्स्ट स्टांजा हमारा, सेड the duck. अब जो duck है वो जवाब देती है कि as I sat on the rocks I have thought over that completely, कि जब मैं ऐसे ही रॉक्स के ऊपर, पत्थरों के ऊपर बैठी हुई थी तो मैंने इसके बारे में बहुत अच्छे से सोचा। And I bought four pairs of roasted socks. तो वो बोलते कि इसलिए मैंने चार पेयर खरीदे, किसके? ऊनी, ऊनी जुराबे होती है ना, मोज़े, ऊनी मोज़े यानी गर्म मोज़े। Which fit my web feet neatly, जो कि मेरे पैरों में बहुत अच्छे से फिट हो रहे हैं, बहुत अच्छे से आ रहे हैं, बिल्कुल भी लूज़ नहीं है। तो इसलिए मैंने चार पेयर खरीदे हैं क्योंकि मैं इसके बारे में पहले से ही सोच चुकी थी। And to keep out the cold I have bought a cloak. और सर्दी से बचने के लिए मैं एक क्लोक भी लाई हूँ। क्लोक एक कपड़ा होता है जो कि ऊपर से नीचे तक पूरी बॉडी को कवर कर देते हैं, जिससे सर्दी नहीं लगती। And every day a cigar I smoke, और हर दिन मैं एक सिगार पीऊँगी।
And all to follow my own dear true love of a kangaroo. तो वो बोलती है कि ये सब कुछ मैं यूज़ करूँगी सिर्फ तुम्हें बचाने के लिए, क्योंकि मुझे तुमसे प्यार है, ठीक है। तो कौन ऐसा बोलती है? Duck बोलती है किसको? kangaroo को, कि ये सारी बातें मैं पहले ही सोच चुकी हूँ, तो अब तुम इसकी टेंशन मत लो कि मेरे फीट जो है वो वेट हैं, कोल्ड हैं, उसके लिए उसने सारी अरेंजमेंट्स कर लिए पहले ही। तो अब हमारा next and last stanza. Said the kangaroo. अब कौन किसकी बारी आई? अब देखो kangaroo कहता है क्या, I am ready, कि अब मैं चलो तैयार हूँ, फिर तो मैं बिल्कुल तैयार हूँ। All in the moonlight pale, लेकिन हम मून लाइट पेल का मतलब है रात में जाएँगे, जब चांदनी, मतलब जब चांदनी चांदनी सी रात हो जाती है ना, उस वक्त चलेंगे। But to balance me well dear duck sit steady, पर अच्छे से ताकि बैलेंस बना रहे, तुम इधर ना गिर जाओ, अगर मैं कूदूँ तो कहीं तुम गिर ना जाऊँ, बैलेंस बना, बना रहे, तो इसलिए तो बिल्कुल स्टेडी मतलब अच्छे से बैठना, हिलना डुलना मत। And quiet at the end of my tail, और बिल्कुल कोने में, बिल्कुल एंड में वो बैठेगी, ठीक है। जो duck है वो kangaroo के टेल के, पूंछ के बिल्कुल कोने पे एंड में बैठेगी। तो एक बार आप लोग खुद सोच के देखो कि ये पोएम है ना, मतलब बहुत ज़्यादा फनी वे में लिखी गई है, क्योंकि अगर कोई एनिमल है यानी kangaroo है जैसे कि, तो उसकी पूंछ के बिल्कुल कोने में, बिल्कुल एंड में अगर duck बैठती है और वो अगर कूदेगा तो वो सीधी सी बात है वो तो नीचे गिर ही जाएगी ना किसी भी तरीके से, चाहे आगे गिरे पीछे गिरे, पर वो उसका गिरना तय है। तो ये जो पोएम है बहुत ज़्यादा फनी वे में लिखी गई है और this is very interesting, I am really enjoying it and I hope that you are also enjoying it. तो चलो ये आगे स्टार्ट करते हैं। So away they went with a hop and a bound, and they hopped the whole world three times round. And who so happy, oh who, as the duck and the kangaroo. तो अब देखो ये बिल्कुल हॉप करते करते अच्छी तरीके से तीन बार इस पूरी दुनिया में घूम चुके हैं। इनका जो प्लान था कि वो लोग पूरे वर्ल्ड में घूमेंगे, duck का मन था घूमने का, तो kangaroo ने उसको घुमा दिया, और वो भी कितनी बार, तीन बार इस पूरी दुनिया के चक्कर लगा लिए इन दोनों ने मिलके। और अब सोचो कौन खुश होगा, गेस करो कौन, तो वही कौन, duck and the kangaroo. अब ये दोनों बहुत ज़्यादा खुश हैं और फाइनली इनका जो वर्ल्ड ट्रिप था <laughs> वो भी कंप्लीट हो गया, ठीक है, और हमारा पोएम भी कंप्लीट हो गया यहीं पे इसी के साथ साथ। तो चलिए भाई हमारा ये जो पोएम है वो एंड हो गया। And all you have to do is just let me know in the comment box if you really like this video and you understood this poem very well. So please l-, share it with your friends and do subscribe my channel, and I'll see you in the next video. Till then, keep learning.